ये कौन है? मैंने इसे कहीं देखा है।
Yahi Toh Badshah Hai.
हाँ?
वादों से अपने मुकरता नहीं, मरने से मैं कभी डरता नहीं।
Hey what's up guys, welcome back to my channel Technical Sohail. So guys, आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा जो आप प्रीव्यू में वीडियो देखे, ये वीडियो इंस्टाग्राम पर बहुत ही ज़्यादा वायरल है और अभी आप जो वीडियो देखे ये भी वीडियो बनाने में बहुत ही आपको मुश्किल होगा। तो आप कृपया वीडियो को पूरा एंड तक देखें, स्किप बिल्कुल ना करें। अगर आप स्किप करते हो तो आपको समझ में नहीं आएगा और आपको वीडियो का आउटपुट उतना अच्छा नहीं बनेगा। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर इसी तरह हर, हर तरह तगड़ा एडिटिंग सब मिलता है। तो चलिए आज का जो वीडियो एडिटिंग है इसे स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट गाइज, सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अगर आपके पास ये वाला Alight Motion नहीं है तो डाउनलोड कर लें। अब आपको प्लस का ऑप्शन पे क्लिक करना है, नाइन इस टू सिक्सटीन रेशियो पे क्लिक करना है, क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया का ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपना जो भी इमेज पर आप वीडियोस बना रहे हो आप अपना उस इमेज को यहाँ पर सिलेक्ट कर लें। जैसे कि मैं सोचो इस फोटोज़ पे बना रहा हूँ तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। देन थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया, जस्ट मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखा रहा हूँ। इस फोटो को इंपोर्ट किया, थ्री डॉट पे क्लिक करके fill composition area, then move and transform पे जाकर आप मॉडल का पिक को इस तरह स्लाइड करके मिडिल पे कर लें। अब शेयर का ऑप्शन पे क्लिक करें, current frame as a PNG पे क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लें, ये आपके गैलरी पे सेव हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन पे दो प्रोजेक्ट का लिंक मिलेगा। आपको एक प्रोजेक्ट के अंदर इफेक्ट्स रहेंगे और एक प्रोजेक्ट के अंदर आपको बिटमार्क रहेगा। तो आपको दोनों ही प्रोजेक्ट को डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद आपको ऑटोमेटिक अलाइट मोशन ओपन हो जाएगा। आप वेबसाइट में आपको वो सब मटेरियल सब मिल जाएगा। आप उस वेबसाइट के नीचे पे चले जाएं और क्लिक करें बिटमार्क प्रोजेक्ट डाउनलोड, डाउनलोड बटन पे क्लिक करें, ऑटोमेटिक अलाइट मोशन ओपन होगा। देन आप इंपोर्ट का ऑप्शन पे क्लिक करके प्रोजेक्ट का ऑप्शन पे आ जाएगा। तो shake effect and bitmark project दोनों ही को इंपोर्ट कर लें। अब बिटमार्क प्रोजेक्ट को इस तरह ओपन करना है, इसके अंदर ऑडियो देखने को मिलेगा आपको। अब जो आप देख पा रहे हो ये ऑडियो है। इस ऑडियो पे आपको यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ऑडियो के अंदर बिटमार्क भी है। तो आपको स्टार्टिंग टाइम पर आना है, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया का ऑप्शन पे जाना है और आपको ये लिरिक्स वीडियो को इंपोर्ट करना है। ये लिरिक्स वीडियो को इंपोर्ट करने के बाद आप देख सकते हैं ये लिरिक्स वीडियो यहाँ पर सेट भी हो चुका है। तो देख सकते हैं इस तरह लिरिक्स वीडियो इंपोर्ट करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर उसके बाद कट करना है, क्रोम ब्राउज़र पे जाना है, रिमूव बीजी वेबसाइट पर अपलोड इमेज पर क्लिक करना है और आप जिस इमेज पे वीडियो बना रहे हो आप उस फोटो को चूज़ करें और जो फोटोज़, जो फोटो आप सॉरी अलाइट मोशन से एक्सपोर्ट किए उस फोटो को आप यहाँ पर इंपोर्ट करें और यहाँ पर उसे अपलोड करके उसका पीएनजी ये तुरंत ही दे देता है। तो आपको वो वाला फ़ोटो का पीएनजी करना है जिसका रेशियो था नाइन इस टू सिक्सटीन। अब यहाँ पर आप इसे डाउनलोड का ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड कर लें। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये लिरिक्स ऐड हो चुका।
अब यहाँ पर आपको इस प्रोजेक्ट से निकल आ जाना है और सेग इफेक्ट प्रोजेक्ट के अंदर आपको आना है। यहाँ पर देख सकते हैं, तो मैं प्रोजेक्ट के अंदर आ गया। अब यहाँ पर आपको कुछ देख सकते हैं फ़ोटोज़ है और यहाँ पर इफेक्ट सब है, यानी कि आप देख सकते हैं टाइल्स टूट रहा है उस तरह इफेक्ट सब। तो आपको यहाँ पर जो ये आई का ऑप्शन है ये सब पे इस तरह होल्ड करके रखना है, देन ये सबको इस तरह सिलेक्ट करना है। अब ये वाला आइकन पे क्लिक करना है, जो देख सकते हैं ये वाला आइकन पर। ये वाला आइकन पे क्लिक करने के बाद कॉपी फोर लेयर्स कर लें, देन बैक करें और जो आप बिटमार्क प्रोजेक्ट पे अपना लिरिक्स इंपोर्ट किए उस प्रोजेक्ट के अंदर आना है और ये वाला आपको नेक्स्ट मार्क तक आना है। जैसे कि आप देख सकते हैं एरो पे प्ले का ऑप्शन राइट तरफ एक एरो है, उस पर क्लिक करने से आप नेक्स्ट मार्क तक आ जाओगे, उस पर क्लिक करें। अब यहाँ पर ये वाला आइकन पे क्लिक करें, आप यहाँ पर पेस्ट फोर लेयर्स कर लें। पेस्ट फोर लेयर्स करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको फिर से उसी मार्क से 3.39 सेकेंड से जहाँ से आप अपना ये फोर लेयर्स को इंपोर्ट किए उसी टाइम से यहाँ पर प्लस पे क्लिक करें, मीडिया का ऑप्शन पर जाएं और जो आप nine is to sixteen ratio photo export किए, जो कि आप अपना अलाइट मोशन से किए या कहीं से भी, उस nine is to sixteen ratio का फ़ोटो को चूज़ करना है। देन एंड तक आना है और ये वाला आइकन पे क्लिक करना है, वो एंड तक ड्रैग हो जाता है। अब यहाँ पर उसके बाद आपको क्या करना है, इस लेयर पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करें, फिर कंपोजिशन एरिया पे क्लिक करें। अब यह इस जगह पे होल्ड करके रखें इसे और नीचे की तरफ इस इमेज ग्रुप के नीचे की तरफ कर लें, तो ये नीचे हो चुका। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इसके अंदर इसके इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट्स का ऑप्शन पर जाना है, ऐड इफेक्ट पर, और यहाँ पर सर्च करना है बॉक्स। देन आपको सेकंड पे बॉक्स ब्लर आ जाएगा, उसे चूज़ करें, स्टैंडर्ड सेटिंग, देन स्ट्रेंथ को आपको यहाँ पर 240 कर देना है इस तरह। तो मैं 240 कर दिया। देन बैक करें, ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पर जाएं, लाइटन पर, सॉरी लाइटन कह रहा हूँ, ओपेसिटी पे जाने के बाद आप अपना फ़ोटो के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर लें। 65 रख सकते हैं, 66 रख, 66 या 70, 60, 65, 70, 75, 80, उस तरह आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर लें। तो यहाँ पर मैं 65 करता हूँ। अब देख सकते हैं ये भी सेट हो चुका। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, फ़ोटो सेट करने के बाद जो इमेज ग्रुप है, ग्रुप सॉरी, इस पर क्लिक करें। इमेज ग्रुप पे क्लिक करने के बाद एडिट ग्रुप पे क्लिक करें और यहाँ पर काफ़ी सारे आपको ग्रुप्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये सबको आपको मैं कहा बहुत ही मतलब मेहनत लगता है। तो यहाँ पर अभी आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अपना जो मेहनत है यहाँ पर दिखाना है। आपको अपना फ़ोटो सबको वन बाई वन सिलेक्ट करना है। किस तरह करना है यहाँ पर आपको मैं फिर से समझा रहा हूँ, बैक कर लेता हूँ, सॉरी मैं फिर से आपको अच्छा से समझा देता हूँ। जो इमेज ग्रुप है उस पर क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पे जाना है और यहाँ पर जो आपका 21 ग्रुप्स है, मतलब बहुत सारे फ़ोटोज़ है, ग्रुप्स है, लाइक ट्वेंटी है। तो यहाँ पर आपको पहला वाला ग्रुप पे क्लिक करना है, जो देख सकते हैं स्टार्टिंग पे है। तो इसके पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एडिट ग्रुप पे फिर से क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पर इमेज जो है इस पर क्लिक करना है, कलर एंड फील्ड पे जाना है और ये रीनेम सॉरी रिप्लेस का ऑप्शन पे क्लिक करना है। और आप जो nine is to sixteen ratio photo export किए Alight Motion से या कहीं से भी, अपना nine is to sixteen ratio वाला फ़ोटो को चूज़ करें प्लस पे क्लिक करके। तो जैसे कि मैं चूज़ कर लिया, अब आप यहाँ पर बैक कर लें। तो यहाँ पर उसके बाद नेक्स्ट ग्रुप पे क्लिक करें, एडिट ग्रुप पर जाएं, थोड़ा सा इस तरह आप स्लाइड करें तब वो देखने को मिलता है। देन इमेज पे क्लिक करें, कलर एंड फील्ड पर जाएं, रिप्लेस पर जाएं और अपना नाइन टू सिक्सटीन रेशियो वाला फोटो को चूज़ करें, प्लस पे क्लिक करें, देन बैक कर लें। इस तरह ऐड हो चुका। तो देख सकते हैं ग्रुप नंबर वन पे आप अपना फोटो रिप्लेस कर लिए, सेकंड वाला पर भी। अब थर्ड नंबर ग्रुप पे क्लिक करें, एडिट ग्रुप पर जाएं, थोड़ा सा इस तरह इस तरह टाइमलाइन को इस तरह स्लाइड करें, देन इमेज पे क्लिक करें, कलर एंड फील्ड पर जाएं, रिप्लेस पर जाएं और अपना नाइन टू सिक्सटीन रेशियो वाला चूज़ कर लें। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से बता देता हूँ, आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ फिर से। यहाँ पर आपको अपना जो इमेज ग्रुप है उस पर क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पे जाना है और यहाँ पर काफ़ी सारे और ग्रुप्स आएंगे। तो आपको अपना ग्रुप के अंदर, जैसे कि मैं इस पर सेट कर चुका, इस पर भी सेट कर चुका, इस पर भी। अब फोर्थ नंबर वाला पे क्लिक करना है और उसके बाद इस तरह ग्रुप पे क्लिक कर लें, एडिट ग्रुप पर जाएँ, थोड़ा टाइमलाइन को स्लाइड करें और यहाँ पर इमेज पे क्लिक करें, कलर एंड फील्ड पर जाएं, रिप्लेस का ऑप्शन पर जाएं और अपना फोटो जो भी है नाइन एस सिक्सटीन वाला उसे प्लस पे क्लिक करके चूज़ कर लें। तो इस तरह गाइज आप क्या करें, सारा का सारा इमेज यहाँ पर इस तरह रिप्लेस कर लें। रिप्लेस करने के बाद आपको एक यूनिक चीज़ देखने को मिलता है, तो वो मैं बता दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूनिक चीज़ जो है, आपका फ़ोटो जब एक साथ हो जाता है तो देखने में सही लगता है। अब यहाँ पर गाइज आपको एंड तक आना है और जो वो ग्रुप लेयर है इस पर क्लिक करना है, देन एंड तक आना है और एक्सटेंड कर लेना है इससे इसे। तो यहाँ पर एक्सटेंड करने के बाद आप जब भी एक्सटेंड कर लोगे तो कभी एक्सटेंड कर रहे हैं, यहाँ पर टाइम का ऑप्शन पर जाके इसे इस तरह एक्सटेंड ना करें, आप डायरेक्टली एक्सटेंड करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह यहाँ पर सेट हो चुका आपका फ़ोटो। अब यहाँ पर गाइज आपको क्या करना है, जो यहाँ पर दो फोटोज़ है, तो यहाँ पर पहला वाला पीएनजी फोटो, सेकंड वाला पीएनजी फोटो, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, कलर एंड फील्ड पर जाना है, रिप्लेस पर जाना है और जो आप पीएनजी फोटो चूज़ किए, सॉरी इंपोर्ट किए नाइन टू सिक्सटीन वाला, उसे यहाँ पर प्लस पे क्लिक करके ऐड कर लें। तो देख सकते हैं नंबर वन वाला फोटोज़ पे मैं कर दिया। अब नेक्स्ट वाला फोटोज़ पर भी आपको इस तरह सिलेक्ट करना है, कलर एंड फील्ड पर जाना है, रिप्लेस का ऑप्शन पर जाना है, पीएनजी फोटो को प्लस पे क्लिक करके ऐड करना है। अब इसे भी आप चूज़ कर लिए, इस पर आपको इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। अब इमेज ग्रुप पे, इमेज ग्रुप टू, इस पर क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पर जाना है और इस पर भी आपको काफ़ी सारे ग्रुप्स देखने को मिलेंगे। तो आपको इस पर भी इसी तरह करना है जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर ग्रुप नंबर वन पे क्लिक करना है, आपको यहाँ पर कलर एंड फील्ड पर, सॉरी यहाँ पर एडिट ग्रुप पर जाना है, यहाँ पर स्लाइड करना है, और यहाँ पर उसके बाद आपको जो फोटो उस पर क्लिक करना है, कलर एंड फिल पर जाना है, रिप्लेस पे जाना है और जो फोटो आपका नाइन टू सिक्सटीन रेशियो वाला था उसे यहाँ पर चूज़ कर लें। तो जैसे कि मैं यहाँ पर उसे चूज़ कर लेता हूँ इस तरह। अब बैक करें, अब ग्रुप नंबर वन वाला चूज़ कर लिया। अब सेकंड वाला फोटोज़ पे आपको सॉरी सेकंड वाला ग्रुप पे क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पर जाना है और इस टाइमलाइन को स्लाइड करना है, अपना जो फोटो आ रहा है उस पर क्लिक करना है, कलर एंड फिल पे जाना है, रिप्लेस का ऑप्शन पर जाना है और आपको नाइन टू सिक्सटीन वाला प्लस पे क्लिक करके ऐड कर लें। मैं आपको इस बार फिर से समझा देता हूँ एक बार और एक बार। जैसे कि यहाँ पर आपका ग्रुप है तो group number one image group आपका सेट हो चुका है। अब सेकंड वाला इस पर भी आप पीएनजी ऐड कर दिए अपना फोटो। अब इमेज ग्रुप टू पे क्लिक करें, एडिट ग्रुप पर जाएं, काफ़ी सारे और ग्रुप्स देखने को मिलेंगे। तो आपको हर ग्रुप करके डेडिकेट करके आपको हर ग्रुप को चेंजेस करना है। जैसे कि मैं वन टू चेंज कर चुका। अब ग्रुप नंबर थ्री पे क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पे जाना है, टाइमलाइन को स्लाइड करना है, अपना जो भी इमेज आता है उस पर क्लिक करें, कलर एंड फिल पर जाएँ, रिप्लेस पर जाएँ और अपना आपका नाइन टू सिक्सटीन वाला फोटो को इस तरह प्लस पे क्लिक करके ऐड कर लें। देन आप फोर थ्री नंबर वाला हो चुका। अब आपको यहाँ पर फोर नंबर वाला करना है इस तरह। देन एडिट ग्रुप पे जाना है, कलर एंड इस पे क्लिक करना है, कलर एंड फिल पे जाना है, इस टाइमलाइन का ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपना नाइन टू सिक्सटीन वाला फोटो चूज़ कर लें। तो इस तरह गाइज आपको सारा का सारा ग्रुप पर भी ट्वेंटी वन ग्रुप्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो ट्वेंटी वन ग्रुप्स पे आपको इस तरह कर लेना है चेंजेस फोटोज़। उसके बाद आपको एक आउटपुट बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है, कुछ आपको इस तरह आउटपुट देखने को मिलेगा, सही लगता है जो कि। और एंड पे जो है ये सबको आप इस तरह एक्सटेंड कर लें। सॉरी यहाँ पर मैं एक्सटेंड नहीं किया था। ये दोनों फोटो को इस तरह एक्सटेंड करें और जो ये वाला है आपका ग्रुप उसे इस तरह एक्सटेंड करें और जो फोटो सब है उसको टाइम का ऑप्शन पर जाके एक्सटेंड करें। तो यहाँ पर इस तरह आपका हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर उसके बाद आपको क्या करना है, स्टार्टिंग टाइम पर आना है, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया का ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये वाला पार्टिकल वीडियो को इंपोर्ट करना है। सॉरी ये वाला नहीं, और एक है, प्लस पे क्लिक करें, मीडिया पे क्लिक करें और अपना चूज़ करें। तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ वो पार्टिकल वीडियो कुछ ये वाला है, तो इसे इंपोर्ट कर लें। देन आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करें, फिर सॉरी थ्री डॉट पे क्लिक करना नहीं है, ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे जाना है, लाइटन पर जाना है, स्क्रीन कर लेना है। अब यहाँ पर देख सकते हो वो पार्टिकल वीडियो भी ऐड हो चुका है। अब गाइज ये फोटो के ऊपर भी डिपेंड करता है, आपका फोटो जिस तरह रहेगा उतना अच्छा आपका ये वीडियो लगेगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ये पार्टिकल भी लग चुका और यहाँ पर आपका जो वीडियो है वो भी बन चुका। अब शेयर का ऑप्शन पे क्लिक करके आप वीडियो को एक्सपोर्ट कर लें। मैं आपको थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ।
ये कौन है? मैंने इसे कहीं देखा है। Yahi Toh Badshah Hai. अपने वो करता नहीं, मरने से मैं कभी डरता।